देखिए ये क्वेश्चन का क्या रहा है, what does the role, what does the role of molecular interaction, है ना, play in a solution alcohol and water. ठीक है, कौन सा रोल प्ले करता है। ठीक है, जब हम अल्कोहल एंड वाटर को मिक्सअप कर देते हैं तो, है ना, मतलब एक सॉल्यूशन का जब हम फॉर्मेशन कर देते हैं तो उसके रोल में क्या-क्या चेंजिंग आता है, तो देखेंगे। अगर हम बात करें आपके पास चेंजिंग की बात करें तो मान लो कि आपके पास दो सॉल्यूशन है। अब मान लो कि ये ए एक कंपोनेंट से बना हुआ है, है ना, और ये क्या है, बी बी कंपोनेंट से बना हुआ है। अब तीसरा कंपोनेंट हम सॉल्यूशन बनाते हैं जो किससे बना हुआ है, ए बी से बना हुआ है। किससे बना हुआ है, ए बी को मिलाने से बना हुआ है, है ना, क्या बना हुआ है, ए बी। ठीक है, तो केस क्या होता है कि आपके पास तीन पॉसिबिलिटीज होता है। होता क्या है कि ऐसा हो कि आपके पास ए ए का जो बॉन्ड हो और बी बी का जो बॉन्ड हो, है ना, वो क्या हो जाए, दैट इज अ स्ट्रॉन्गर हो जाए ए बी से। दूसरा केस क्या है, कह रहा है कि लेसर हो जाए ए बी से, और तीसरा केस क्या है, दैट इज अ इक्वल हो जाए ए बी से। इसका मतलब समझ रहे हो कि हमने क्या किया है कि आपके पास ए ए और बी बी का बॉन्ड स्ट्रॉन्गर हो गया है, मतलब सॉल्यूशन में जाने के बाद इसका बॉन्ड क्या हुआ, वीकर हो चुका है, है ना। अब देखिए इसको देखिए, अगर ऐसा होता है तो इस केस में आप लोग पढ़ चुके हो ऑलरेडी, थ्योरी में आपने पढ़ा होगा कि ये जो शो करता है वो पॉजिटिव डेविएशन शो करता है, है ना। कैसा डेविएशन शो करता है, पॉजिटिव डेविएशन। अब होता यहाँ पर क्या है, मान लो कि आपके पास अल्कोहल है, एल्काइल ग्रुप अल्कोहल है, और ये आर ओ एच ये भी अल्कोहल है। इस दोनों को जो मिलाएंगे तो आपके पास ये बनता है कौन सा, that is a hydrogen bonding का फॉर्मेशन करता है, हाइड्रोजन बॉन्ड का। ठीक है, दूसरा आपके पास एच टू ओ है और ये एच टू ओ है, इस दोनों को मिलाने से भी जो यहाँ पर बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है वो क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड ही है। ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्ड ही है। अब कहता क्या है कि जब हम इस दोनों को मिला देते हैं, मतलब आपके पास अल्कोहल और वाटर को जब मिला देते हैं, तब कहता है तीसरे केस में भी आपको हाइड्रोजन बॉन्ड ही फॉर्म करता है। किसका बॉन्ड करता है, हाइड्रोजन बॉन्ड का ही फॉर्मेशन करता है। बट इस तीसरे केस में यहाँ पे देख रहे हो, आपके पास एल्कोहल एंड वाटर का क्या हो चुका है, एक सॉल्यूशन बन चुका है। तो उस केस में कहा क्या, जो ये हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है ना, प्रैक्टिकली क्या देखा गया कि आपके पास ए ए और बी बी का जो बॉन्ड है उसके कंपेयर में ए बी का बॉन्ड क्या है, दैट इज अ वीकर है, ये वाला केस फॉलो करता है। और यहाँ से हमें क्या पता है कि अगर ये वीकर हो जाएगा, ये हाइड्रोजन बॉन्ड इस दोनों बॉन्ड से वीकर हो जाएगा, तो उस केस में हमारे पास क्या देखने को मिलता है कि मान लो कि ये सॉल्यूशन, ये वाला बॉन्ड क्या हो चुका है, वीकर हो चुका है, इसका मतलब थोड़ा सा हीट देंगे तो क्या होगा, वेपराइज हो जाएगा। अगर वेपराइज हुआ तो ये क्या होगा, वेपर बना लेगा, बना लेगा। अगर इसने वेपर बना लिया तो यहाँ पर एक प्रेशर जनरेट होगा, दैट इज क्या होगा, वेपर प्रेशर, मतलब वेपर प्रेशर इस मॉलिक्यूल्स के लिए क्या होगा, स्ट्रॉन्गर हो जाएगा, मतलब ज़्यादा हो जाएगा, है ना। अगर बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होने वाला है, चूंकि वीकर है इसलिए कम हीट देना पड़ेगा, तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, कम हो जाएगा। मतलब क्या चेंजिंग क्या आया, क्या रोल अदा किया, है ना, कौन सा रोल आपको दिया। अगर कहता है कि इस दोनों को मिक्स करते हैं तो एक बीकर हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है, और उस बीकर हाइड्रोजन बॉन्ड के चलते आपको क्या देखने को मिलता है कि आपने पढ़ा होगा कि इस तरह से, है ना, पॉजिटिव डेविएशन, मतलब ये वाला जो आइडल कंडीशन से जब बॉन्ड वीकर हो जाता है तो वेपर प्रेशर क्या होता है, बेसिकली पॉजिटिव डेविएशन शो करता है। तो इस चीज़ को आप लिख सकते हो कि while mixing of alcohol and H two O forms hydrogen bonds and that hydrogen bonds is a weaker, है ना, as weaker to existing hydrogen bonds of alcohol and H two O. For that क्या होगा, तो for that, uh, the positive deviation has been shown out, ठीक है। तो ये आप रीजन डाल सकते हो, बाकी आप समझ चुके हो।